नमस्कार दोस्तों, agra ki rasoi में मैं वर्षा वर्मा आपके लिए लेके आई हूँ गोभी मटर पुलाव की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी बनेगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक कुकर में डेढ़ बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल लेंगे, गरम कर लेंगे। तेल के गरम होते एक चम्मच जीरा, पंद्रह बीस काली मिर्च डालेंगे और दो तेज़पत्ता डालेंगे, तीन हरी इलायची और पाँच लौंग डाल लेंगे। दो तीन टुकड़े दालचीनी के डालेंगे। इन्हें हम बराबर चलाते हुए इस तरह से भून लेंगे। अब एक प्याज को इस तरह से मैंने मसल लिया है, इसे डाल लेंगे और एक इंच अदरक, आठ दस कलियाँ लहसुन की जिसे ग्रेट करके लिया इसे डाल लेंगे और बराबर चलाते हुए प्याज को अच्छे से गोल्डन कलर आने तक इसे हम भून लेंगे। अब प्याज भुन चुकी है, पांच हरी मिर्च ली है तो कुछ को छोटा कुछ को लंबा काटा है, तो हरी मिर्च को भी प्याज के साथ बराबर चलाते हुए हम भून लेंगे। तो प्याज भी हमारा भुन चुका है। एक बड़े साइज़ का टमाटर काट के लिया, इसे डाल लेंगे। अब टमाटर को भी अच्छे से प्याज के साथ भूनेंगे जब तक कि टमाटर हमारा अच्छा सा सॉफ्ट ना हो जाए। तो टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब कुछ सब्जियां डालेंगे। तो एक फूल गोभी, दो आलू, एक गाजर और एक कप हरी मटर ली है। तो सभी सब्जियों को धो के काट के लिया, ऐसे डाल लेंगे। और सब्जियां डालकर एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालकर सब्जियों को हम अच्छे से तीन से चार मिनट भून लेते हैं जब तक कि सब्जी हल्की सॉफ्ट ना हो जाए। तो सब्जियां हमारी अच्छे से भुन गई हैं, हल्की सी सॉफ्ट भी हो गई हैं। अब इसमें डालेंगे हम चावल। तो एक कटोरी चावल मैं धो के मैंने पंद्रह से बीस मिनट भिगो के रख दिए थे, तो इसका पानी निकाल लिया, पूरे चावल इसमें डाल लेंगे। और चावल को भी सब्जी मसाले के साथ एक मिनट करीब बराबर चलाते हुए भूनेंगे। तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं रेसिपी कैसी लगी। अब इसमें डालेंगे पानी। तो एक कटोरी चावल के लिए दो कटोरी पानी काफ़ी रहेगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसमें एक हल्का सा उबाल आने देते हैं। इस समय पर नमक चेक कर लेंगे तो आधा चम्मच नमक और डाल दिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके एक हल्का सा उबाल आने देते हैं। तो उबाल आ गया है। अब इसमें दो चम्मच धनिया पत्ती डालेंगे, मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन लगा देंगे। तो एक सीटी तेज़ गैस पर लगाएंगे, तीन मिनट कम पे पकाएंगे। तो सीटी आ चुकी है, कुकर भी ठंडा हो गया है। तो pulao को चेक कर लेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया pulao बन के तैयार हुआ है। इसे हम ऊपर नीचे कर लेते हैं, गर्मा गर्म सर्व करेंगे। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank.